नमस्कार, motivated education में आपका स्वागत है। मैं poojabhandari आज आपको आज ही के दिन से जुड़ी कुछ खास घटनाओं के बारे में बताऊंगी, तो आइए पहले उन्हें जान लेते हैं।
आज ही के दिन 1918 में प्रथम विश्व युद्ध में ऑस्ट्रिया हंगरी साम्राज्य की पराजय और दोनों देशों में एक दूसरे से अलग हो जाने के पश्चात ऑस्ट्रिया में राजशाही शासन व्यवस्था का अंत हुआ तथा लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का काल आरंभ हुआ था। आज ही के दिन 1930 में लंदन में लॉर्ड इरविन की पहल पर सबसे गोलमेज सम्मेलन की शुरुआत हुई थी। इसमें छप्पन भारतीय और 23 ब्रिटिश प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कोई भी सदस्य इसमें शामिल नहीं हुआ था। आज ही के दिन 1936 में केरल के मंदिर सभी हिंदुओं के लिए खोले गए थे। आज ही के दिन 1936 में सैन फ्रांसिस्को खाड़ी में सैन फ्रांसिस्को और ऑकलैंड कैलिफोर्निया को जोड़ने वाला San Francisco Oakland Bay Bridge ने टो ट्रैफिक खोला था। आज ही के दिन 1946 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक एवं भारत रत्न से सम्मानित पंडित मदन मोहन मालवीय का उत्तर प्रदेश के बनारस में निधन हुआ था। वे भारत के पहले और अंतिम व्यक्ति थे जिन्होंने महामान्य की सम्मानजनक उपाधि से विभूषित किया गया था। आज ही के दिन 2011 में दक्षिण अफ्रीका और लोकतांत्रिक गणराज्य कांगो अपने देश की बढ़ती ऊर्जा जरूरतों से निपटने के लिए कांगो नदी पर एक मेगा हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक संयंत्र बनाने के लिए एक साथ आने के लिए सहमत हुए थे। आज ही के दिन 2001 में अमेरिकन एयरलाइंस फ्लाइट पाँच सौ सतासी John F Kennedy International Airport in New York से टेक ऑफ के बाद आवासीय भवनों में दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें कुल दो सौ पैंसठ लोग मारे गए थे।
आज ही के दिन अठारह सौ सैंतालीस में ब्रिटेन के चिकित्सक।
जेम्स यंग सिम्पसन ने एनेस्थेटिक के रूप में पहली बार क्लोरोफॉर्म का प्रयोग किया था। क्लोरोफॉर्म का चिकित्सा जगत में प्रयोग अठारह सौ सत्तावन से ही आरंभ हो गया था, किंतु जल्द ही रोगियों पर इसके पड़ने वाले विपरीत प्रभाव के कारण इसके प्रयोग पर आशंकाएं उठने लगी थी। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में क्लोरोफॉर्म के स्थान पर सुरक्षित और सस्ती दवाइयां इस्तेमाल में लाई जाने लगी थी। आज के दिन भारत में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार के अतुल्य भारत अभियान को 2009 में वर्ल्ड ट्रैवल अवार्ड 2009 से नवाजा गया था। अतुल्य भारत भारतीय पर्यटक विभाग एक अभियान है जो देश विदेश में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। इस अभियान का उद्देश्य है कि भारतीय पर्यटक को वैश्विक मंच पर पदोन्नति करना। आज ही के दिन भारतीय पक्षी विज्ञानी और प्रकृतिवादी सलीम अली का जन्म अठारह सौ छियानवे में हुआ था। उन्हें भारत के बर्डमैन के रूप में जाना जाता है। भारत सरकार ने उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्हें पद्म भूषण और 1976 में पद्म विभूषण पुरस्कार से नवाजा था। आज ही के दिन प्रसिद्ध अभिनेता अमजद खान का जन्म 1940 में हुआ था। अमजद खान हिंदी फिल्मों के एक अभिनेता थे।
आज ही के दिन भारतीय रिजर्व बैंक ने 2008 को महाराष्ट्र के अदलपुर
अर्बन कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया था।
आज ही के दिन 2005 में ढाका में तेरहवां दशेष शिखर सम्मेलन प्रारंभ हुआ था। भारतीय प्रधानमंत्री ने दशेष शिखर सम्मेलन के दौरान आतंकवाद को समाप्त करने का आह्वान किया था। आज ही के दिन सत्रह सौ इक्यासी में अंग्रेजों ने नागापट्टनम पर कब्जा किया था।